महात्मा गांधी देश में आजादी की अलख जगाने जहां भी गए, करीब एक सदी बीत जाने के बाद भी आज उन कस्बों और शहरों में बापू की यादें शेष हैं। छिंदवाड़ा की धरती पर भी गांधी जी के चरण दो बार पड़े। ये दोनों मौके शहर ही नहीं बल्कि जिले के लिए बेहद खास है। गांधीवादी विचारक आनंद बख्शी बताते हैं कि 6 जनवरी 1921 को बापू पहली बार छिंदवाड़ा आए थे।
महात्मा गांधी जी 6 जनवरी सन 1921 में पहली दफा छिंदवाड़ा आए थे। तब विदर्भ जो है ये राजनीतिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र बिंदु था। नागपुर में जब कांग्रेस का सम्मेलन हुआ तब ये तय किया गया कि सांप्रदायिक सद्भाव बनाते हुए अंग्रेज राज के खिलाफ एक आंदोलन शुरू किया जाए। इसे सविनय अवज्ञा आंदोलन का नाम दिया गया। नागपुर से ही देश की जनता से मुलाकात और सभाओं का कार्यक्रम तय हुआ और इसकी प्रथम चरण में छिंदवाड़ा में पूज्य बापू गांधीगंज क्षेत्र में चिटनवीसगंज में पधारे, जहां लोग बताते हैं कि दस हजार लोग सभा में उपस्थित थे।
बापू की सभा के बाद ये क्षेत्र गांधीगंज के नाम से जाना जाने लगा और आज भी यहाँ लगने वाली अनाज मंडी को गांधीगंज मंडी नाम से ही बुलाया जाता है। बापू 1933 में पुनः हरिजन उद्धार अभियान के दौरान छिंदवाड़ा पधारे थे। स्थानीय पत्रकार गणेंद्र दुबे बताते हैं कि आज के पश्चिम बुधवारी क्षेत्र के छितिया बाई के बाड़े में उनकी सभा हुई थी।
सांप्रदायिक एकता और हरिजन उद्धार मतलब हरिजनों के साथ में समावेशीकरण, ताकि समाज में उनके प्रति जो छुआछूत की भावना और जो अस्पृश्यता की भावना थी उसको समाप्त करके उन्हें समाज की मुख्य धारा में लाने के लिए उन्होंने काम किया था। गांधी जी के प्रति इतनी दीवानगी थी लोगों में कि गांधी जी को जिसने जो चाहा, अपने पास जो भी था वो उनके पास में दे दिया था, जेवर था, नकदी था।
आजादी की लड़ाई में गांधी जी के योगदान की तुलना किसी से भी नहीं की जा सकती। दृढ़ संकल्प, सादगी भरा जीवन, काम के प्रति उनकी कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी लोगों के लिए आज भी प्रेरणा बनी हुई है। छिंदवाड़ा से राकेश प्रजापति और भोपाल से राशिद अहमद के साथ समाचार कक्ष से मैं संयुक्ता बनर्जी।